Union Bank of India, Azevian और NHPC ये तीनों ही स्टॉक आपको 2024 के अंदर एक अच्छा खासा बुलरन दिखा सकते हैं इन तीनों ही कमपनियों के financials और fundamentals चीक चीक कर ये बता रहे हैं कि अपने current price से भी एक अच्छा खासा return मना कर देने की शम्ता रखते हैं और जिस तरीके की news इन तीनों ही स्टॉक के अंदर आ रही है वो clear cut visibility ये दे रही है कि 2024 इन कमपनियों के नाम हो सकता है यानि कि अगर आप multi bagger स्टॉक ढून रहे हैं 2024 के लिए तो मुझे लगता है इन तीनों स्टॉक पर आपको विशेश रूप से ध्यान देना चाहिए जिस तरीके का positive महौल, power sector के अंदर, banking sector के अंदर आप दिख रहा है उसका भरपूर फाइदा इन तीनों ही कमपनियों को मिलने वाला है वैसे हमने इन कमपनियों को regular आपके साथ cover किया है इनके lower level पे भी cover किया है पर अब current price पर ये कमपनिया consolidate हो रही है यहाँ पर कुछ लोगों को इन कमपनियों को लेकर भी चिंता है कि क्या यहाँ पर इनका top तो नहीं बन गया तो आज का ये वीडियो आपके बड़े काम का साबित होने वाला है तीनों ही कमपनियों को लेकर आज मैं आपके साथ discussion करने वाला हूँ और आपको बताने वाला हूँ अब आने वाले साल इन कमपनियों के लिए क्यों अच्छा साबित हो सकता है तो वीडियो को जराद ध्यान से देखिएगा चलिए वीडियो को शुरू करते हैं Hello Friends, मैं विपिंजन, Founder of Learn Equity with विपिंजन Friends, अगर आप Share Market में Trading करना चाहते हैं और Demet Account खुलवाना चाहते हैं तो आप हमारे चैनल पर दिये गए लिंक के मादम से आप Stocks के साथ Demet Account खुलवा सकते हैं अगर आप हमारे लिंक का यूज़ करके अप Stocks के साथ Demet Account खुलवाएंगे तो हम आपको Telegram पर Premium Membership Free Of Course प्रवाइड कराएंगे जहाँ पर आपको Market Update दिये जाते हैं Union Bank of India, सबसे पहले हम बात कर लेते हैं Union Bank of India को लेकर Union Bank of India देखा जाए इस समय काफी Strong Bank है, Bank की Asset Quality काफी Stable है Gross NPA, Net NPA, Provision Coverage Ratio, सबी चीज़ों में ये Bank अच्छी कासी Performance दिखा रहा है अगर Bank के Overall Business की भी बात करें, Bank की Loan Book, Bank का Deposit, सबी चीज़ों में यहाँ पर Y-on-Y basis पर, Yearly basis पर काफी Stable Growth है, Bank at present देखा जाए, Double Digit ROI वाला Bank है और Q4 Quarter के अंदर इस Bank ने बहदी शांदार Performance दिखाई है, हमने उस पर वीडियो बनाकर Cover भी किया है और यह Bank इस समय देखा जाए, काफी सारी Positive News के साथ भरा हुआ है, अपनी Earning के अधार पर, अपने Financials के अधार पर और Bank के साथ एक नहीं अनेक Positive News है, जैसा कि आप जानते हैं, Bank में 87 रुपीज के आसपास भी QIP आया था भी पास्ट में और उस समय भी इस Bank के QIP में जो Institute Investors आये थे, उन्होंने इस Bank के अंदर Participate किया, उसमें BNP परिभास, Morgan Stanley, Bazaar Alliance और SBI Life जैसे, यहाँ पर Institute उसके अंदर Entry करते हैं, और देखा जाए, उस समय भी Bank का QIP, Current Price से जादा था और एक बार फिर इस Bank का QIP आया है, अब Government इसके अंदर फिर 3000 करोड कियां पर अपनी स्टेक सेल करने जा रही है, और उसका भी Share Price अगर आप देखें तो लबब 142 रुपीज के आसपास है, और Union Bank का Share Price भी लबब 142 रुपीज के आसपास है, यानि कि देखा जाए, इंस्टि साबित होने वाला इस Bank के लिए, ये Bank की Quality को दर्शाता है, अभी Last Week, MSCI Index में भी इस Bank को शामिल किया गया, उससे भी इस Bank का बेटेज बढ़ा है, और निश्चित रूप से आप देखेगा, आने वाले समय में इस Bank के लिए काफी कुछ Positive होने वाला है, वो आपको Bank के Share Price में द अपक 17-18% की ROI वाला Bank है, ये Bank आपको आने वाले समय में अपने Book Value के इसाब से 2 या 3 के Multiple पर आपको Easily मिलना चाहिए, यानि कि ये Bank आपको 2500 रुपे तक का Target आने वाले समय में जल्दी ही दिखा सकता है, क्योंकि Bank के Valuation, Bank के अंदर Growth और साथी साथ Institute का इस Bank के अंदर आना य ये बता रहा है कि ये Bank के लिए आने वाला समय काफी Positive है, और Institute जो भी Entry ले रहे हैं, वो 142 रुपे के Price पर अगर Entry ले रहे हैं, वो यहाँ पर जो है, एक हफते या दो हफते के लिए नहीं आ रहे हैं, वो यहाँ पर लब्बे समय के लिए आ रहे हैं, और यहाँ से पैसा लिए आने वाला समय कितना Positive है, और Earning यहाँ पर Comfort देती है, और Valuation जो है Conviction देती है, तो मेरी नजर में तो जिन लोगों के पास Union Bank of India है, उन्हें इसको Hold करके अपने Portfolio में Lock कर देना चाहिए, और अगर Share चलना ही रहा है, Consolidate हो रहा है, इसको यह मानना चाहिए कि Long Term के लिए काफी Healthy है, One Way अगर Share नहीं भागेगा, तो ज़्यादा अच्छा होगा, फिर वो आपको अच्छी कासी Rally दिखाएगा, थोड़ा बहुत Correct होगा, और फिर तेजी दिखाएगा, तो मेरी नजर में 2024 Union Bank of India के लिए काफी अच्छा साबित होने वाला है, दूसरी हमारी ज अच्छी अच्छी के अंदर बहुत बड़े कैपेक्स पर काम कर रही है, और ये कंपनी आने वाले समय में अपनी करन्ट कैपेसिटी 2.1 घीगावाट को लबगा, यहाँ से 5 गुना करने वाली है, 10 गीगावाट के आस पास ये कंपनी आने वाले 2 सालों के अंदर जाती वी दिखती है यह company एक government company है जो R.E.I.A. का भी member है renewable energy sector के अंदर इस company को काफी बड़ा capx करना है यह आप कह सकते हैं यह government की frontline company हो में है जिनको renewable energy sector के अंदर बहुत बड़ा role play करना है और यह company काफी बड़े capx पर ad present भी काम कर रही है company लगातार नई-नई subsidy का गठन कर रही है अपने capx के लिए joint venture करके भी लगातार auction कर रही है और company लगातार reverse auction करकर capx में लगी हुई है हर तरीके से इससे में capx कर रही है 2024 के अंदर यह company अपनी current capacity से आपको काफी बड़ा expansion दिखाने वाली है जो company के revenue में आपको सीधा हुआ जुड़ता दिखाई देगा और R.E.I.E.E. का member बनने के बाद इस company को एक other income में एक बहुत बड़ा इजाफा दिखने वाला है SJVN देखा जाए power sector के अंदर एक renewable energy sector को लेकर एक pure player है company solar wind hydro पर विशेश रूप से focus करती है और तीनों ही segment के अंदर company जगल लगातार CapEx कर रही है और यह CapEx आपको company के revenue में convert होता हुआ दिखने वाला है अगले कुछ quarter के अंदर तो जो लोग बाग SJVN को लेकर अभी डर रहे हैं उन्हें लग रहा है कि 120 रुपे के आसपास इस company के अंदर हाई बन गया है मुझे लगता है आप बहुत जल्दी कर रहे हैं अभी तो इस company के अंदर आपको काफी कुछ convert होते हुए देखना है और जैसे जैसे इसकी capacity expansion होगी company की earning में growth होगी company के profit में growth होगी company के valuation में growth होगी इस company के अंदर अभी काफी कुछ sum है और यह company आपको अपने current price से भी double होती दिख सकती है पर उसके लिए आपको थोड़ा company के अंदर wait करना होगा और 2024 इसकी री rating के लिए बहुत बड़ा साल साबित होने वाला है तो जिन लोगों के portfolio में SJVN का share है और जिन जिस तरीके की news इस company को लेकर डेली आ रही है जो इसके कैपेस को एक stamp दे रही है कि company राइट पात पर अपने कैपेस को लेकर मुझे लगता आपको बिल्कुल भी घवराने की जड़त नहीं है तो मुझे लगता है आपको इस company को 2024 के अंदर wait and watch करना चाहिए 2024 के अंदर यह company आपको बड़ा अच्छा रेटन देने वाली है तीसरी हमारी company है NHPC 94 रुपीज के आसपास यह company 8% trade कर रही है और पिछे इसमें 115 का हाई भी बनाए और अब यह company consolidate कर रही है जी हां consolidate कर रही है कुछ लोगों को लगता है यह company top बना चुकी है और इस company के अंदर आने वाले समय में तेजी यहां पर कम दिखाई देती है क्योंकि company के अंदर एक शार्प रन रहा है पास्ट में पर उन लोगों को मैं एक चीज़ बताना चाहूंगा इस company को लेकर यह company hydropower के अंदर देखा जाए देश की दिक्कश कंपनियों में शामिल है लबबक total hydropower capacity का 15% share अकेले NHPC स से आता है इसका मतलब आप इस company का वेटेज देखिए देश के अंदर यह मिनी दतन company government of India के लिए काफी एहम वेटेज रखती है company लगातार capex कर रही है company solar के अंदर wind के अंदर capex कर रही है और साथ ही साथ 26 plants इस company के अंदर construction है जिन पर काम चल रहा है और जो आने वाले समय मे इस company के आपको capacity edition में दिखाई देने वाले हैं 7 gigawatt के आसपास यह company at present है और इस साल के अंदर यह लगबग 10 gigawatt के आसपास होगी 3 gigawatt का capacity expansion आने वाले कुछ महिनों के अंदर होने वाला है जिसका impact इसके sales पर और profit पर आपको दिखने वाला है renewable energy sector के अंदर अगर capex होगा तो इस company का एहम रोल होगा और अभी तो इनके revenue में यह सब चीचे आपको convert होती हुए दिखनी है 45 रुपीज के आसपास किसकी book value है और यह company लगबग 10 से 11 परसेंट की ROE वाली company दिखाई देती है लगबग 2 के multiple पर यह company at present heavy level है अपने price to book के हिसाब से अभी इन company के अंदर valuation के हिसाब से काफी comfort दिखाई देता है 90 रुपीज के आसपास भी इस company के अंदर आपको काफी बड़ा बुलरन दिख सकता है अगर company के revenue में और profit में इसका capex यहाँ पर convert होता हुए दिखे और जिस तरीके से company को लेकर लगातार news आ रही है आज भी इस company को लेकर beacon air में परदान मंतरी जी ने इस company के प्लांट कहें है पर यह आप कह सकते है उसके लिए stone रखा है यानि कि इसकी शुरुआत करी है बनने के लिए तो वह clear cut visibility दे रही है कि company aggressively इस समय ground level पर काम कर रही है अभी भी सस्ती है अपने valuations और capex के अधार पर और आने वाले समय में power sector के अंदर आपको बहुत बड़ा capex दिखता है क्योंकि government of India या power capacity को दोगना करने वाली है आने वाले 5 सालों के अंदर और वो सब जादातर सरकारी कंपनियों के माध्यम से होना है तो यह company आपको long term के साथ से सोचनी है ना कि short term के साथ से थोड़ा बहुत consolidation जो दिख रहा है यह बड़ा healthy होगा इनके share price के लिए और इसके बाद जब इनके अंदर आपको rally देखने को मिलेगी तो बहुत बड़ी rally देखने को मिलेगी NHPC के अंदर भी current price से दम है double होने का अगर company का ऐसे ही performance रहे तो मेरी नजर में NHPC, SJVN और Union Bank of India यह तीनों ही ऐसी company आपको stay hold रहना चाहिए conviction के साथ और जब आपके पास conviction होगा तो आपका पैसा बनने से कोई नहीं रोख पाएगा तो उमीद करता हूँ आज का ये वीडियो तीनों ही company को लेकर आपको conviction देगा आपकी holding capacity बढ़ाएगा और अगर आप तीनों ही company के अंदर invest करने का सोच रहे हैं तो मुझे लगता है आपको long